नमस्कार दोस्तों मैं अवगत और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पॉलिक वैड स्टूडियो की एक और ने अप्टेट में शारुख खान का पसंदीदा निर्देशक रणबीर कपूर ने छीना संजू की रिकॉर्ड तोर सफलता ने रणबीर कपूर की पिछली सफलता को धोड डाला और बड़ी निर्माता निर्देशकों को रणबीर कपूर में फिर दम नजलाने लगा है यही कारण है कि नामी निर्देशक की फिल्म में रणबीर कपूर की होने की चठचाय चल रही है शारुख खान का ये पसंदीदा निर्देशक है जो अब रणबीर के साथ बनाए थी क्योंकि कहानी की डिमांड एक युवा हिरोगी थी शारुक के साथ पहली बार उन्होंने फिल्म नहीं निर्देशक की तौर पर असफलता का मूँ देखा था बेफिक्री की असफलता के बाद आदित्य ने संकेत दिये थी कि वह शारुक को लेकर ही अगली फिल्म बनाएंगे लेकिन आप रणवीर कपूर को लेने के चर्च सुनाई दे रहे हैं आदित एक रोमेंटिक कहानी पर फिल्म बनाना चाहते हैं और रोमेंस के बातशाह के बजाए वे रणवीर कपूर को ले रहे हैं बॉलिवुड के खबर्ची के मताबिक आदित्य को लग रहा है कि शारुक खान की तुलना रणबीर जुआ से हैं और संजू की सफलता के बाद उनका मार्केट गरम है इसलिए उनों ने रणबीर को चुना है दूसरी और शारुक के साथ आधित ने आकरी बार फैन प्रिडियूस की थी जो शार्च फिल्म की बुरी तरह से कुलना भूलें और डोंट फोर्गेट तो प्रेस्टा बेल इकन फोर मोर अप्डेट्स और नोटिफिकेट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् ज़ ओष你是 पんなसित वार्च फैमद्ट्ट्ट्क्रा फिल्म की तुम मैं है जसा जा हिईसके।